हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माई चैनल बीटी प्लस ब्लॉग में दोस्तों आज में आज बहुत इजी सा हेर टोनल सेयर करने वाले हूं आप उससे यह बहुत ही इफेक्टिव है और इसे आपकी बालों बेजान वालों जो रूखी वाल होते हैं उनसे आपको छुटकारा मिल आप पर एक हपते के अंदर ही आप इससे अपने वालों में चमक और हेल्थी बना सकते हैं यह वाँ जो टोनल बहुत ही इफेक्टिव है आपके आप पर लिया मैंने पतंजली का अमला पाउडर है उसमें कुछ भी नहीं मिलाए और पूरी तरह सेफ है आपके अच्छा होता है आमले में बिटामिन और केल्सियम काफी मात्रा में पाये जाता है यह बालों की सही होता है इसमें बालों को मजबूती तो आती है सांथी इस अब वालों को सफैध नहीं होने दिता है बालों की सहथ को कई तरह से दुरूष्ट करता है आमले में फैटी ऐसिट पा आजkov यह जाता है जो आपके बालों को बढ़ने में साहत कर साहता होता है यहां यहां जानिशत को देंडर फरी करता है मैंने यहां पर पतंजली का आमला चून लिया है यह खाने के लिए हैं लेकिन मैं इसको बालों में भी इस्तिमाल करती हैं क्योंकि इसमें किसी भी तरह का कुई मलावट या कुछ भी नहीं है यह पूरी तरह से से आपके बालों के लिए हाला कि इसको खाने के लिए बुरा थ इसमें कुई और कुछ लावट नहीं है तो आपको पताएं कि मैं अपने वीडियो में जो भी और इस टिप जोभी वीटी टिप्स बताती हों बहुत आपके घर पर आसानी से और बहुत इफेक्टिव होती है मैं खुद इसको यूज करती है औहों दोनों को ऐसे कपके तरिक मसम्क होता है वकुर्अ हिसी साथ मेने चमस मैथी के दाने लिए हैं मैंथी के दाने बालों को मझाजबूति मिलेगी और हैusds प्रोटीन से भर पूर होने के कि परन हेट फॉल की प्रॉबलम को दूर करता है इस तरह से आप इनको दोनों को मिला लिए और आप और आपके जो भी आप मुझे कमंट सेक्शन में जरूर बताईए आप इसको साथ दिन तो जरूर आप ट्राइ कीजिए मेरा चैलेंज है कि आप इसमें जरूर आपके बाल फरकाएगा आपके बाल डैमेज है आप हेयर फॉल प्रावलो में तो आप इस टॉनर को जरूर से मैंने इसको अबाल लिया है आदे मतलब 15 मिट में इसको वाल आए दोनों को और इस तरह से बनकर तैयार हो गया यह बहुत ही अफ़क्टर आप लब डेली को बना कर रख सकते हैं पर आप इसके बना कर एक या फिर लिवन का लिवन इस करते हैं इसके जैंसा ही आपको रिजल्ट देगा यह बहुत ही एफेक्टिव है बहुत ही अच्छा टॉनर है आप जरूर से इसको ट्रॉय करें बस इस तरह से मैंने वाल को अपनी स्कैल पेस को अच्छे से मसाज कर लोंगी इस तरह से आप प ने तरह से ने है